आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग यूथ competition टाइम का जो mock test मार्केट में आया हुआ है junior aided exam के लिए, तो उसमें जो social science यानी जिनका सब्जेक्ट एसएसटी है उनके लिए जो mock test है उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहला प्रश्न है, देखिए इसमें 51 से इसलिए शुरू है क्योंकि यहाँ से आके यहाँ 51 से लेकर 150 तक आपके इसमें एमसीक्यू जाएँगे, यानी 100 इसमें आपके टोटल एमसीक्यू हो जाएँगे। जो 50 प्रश्न थे वो आपके जीएस पार्ट के थे जो सभी के लिए करना अनिवार्य है, तो उसके mock test हैं वो अलग से चैनल पे अपलोड कर दिए गए हैं। तो चार mock test उसमें से आपके लिए अपलोड हो चुके हैं जीएस पार्ट के, तो आप वो जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, खाद्यान्नों की कृषि प्रथम सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी, तो किस काल में प्रारंभ हुई थी? नवपाषाण काल में, मध्यपाषाण काल में, या पुरा पाषाण काल में, या प्रोटो ऐतिहासिक काल में? तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका हो जाएगा 51 का हो जाएगा ऑप्शन ए, नवपाषाण काल में, यानी नियोलिथिक एज में खाद्यान्नों की कृषि है वो प्रारंभ हो गई थी। 51 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ऋग्वैदिक पणि किस वर्ग के नागरिक थे? तो जो पणि है वो किस वर्ग के नागरिक थे? ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, व्यापारी, व्यापारी वर्ग से रिलेटेड थे पणि। नेक्स्ट है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो राजगृह गिरिव्रज मगध की प्रथम राजधानी थी। ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, राजगृह या गिरिव्रज। और उसके बाद पाटलिपुत्र बनती है और वैशाली भी रहती है मगध की राजधानी। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था, तो प्रथम बौद्ध समिति है इसका आयोजन किसके काल में किया गया था? ये किया गया था अजातशत्रु के काल में। ये हर्यक वंश का शासक था अजातशत्रु, यानी बिंबिसार का बेटा था, और इस इसके शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगति है वो हुई थी। किस स्थान पर हुई थी? तो राजगृह में हुई थी, सप्तपर्णी गुफा में। और समय इसका क्या था? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। और अध्यक्ष इसके थे महाकश्यप, और शासनकाल अजातशत्रु का था, अजातशत्रु हर्यक वंश का था। और इसमें जो मुख्य कार्य हुए वो क्या थे? बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों में सूत्रबद्ध कर दिया गया, यानी इसमें दो पिटक बने, विनय पिटक, सूत्र पिटक में संकलित किया गया। ठीक है, तो ये सब महत्वपूर्ण जानकारियां थी इसके बारे में। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। तो एक तरफ भारतीय राजाओं के नाम है और उनको किस नाम से पुकारा जाता था, अन्य उनका दूसरा नाम क्या था वो इसमें पूछा है। तो देखिए इसमें 55 में राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर है।
और इसमें ए दो के साथ है, चंद्रगुप्त को बोला जाता था सेंड्रोकोटस और बिंदु बिंदुसार को बोला जाता अमित्रघात और अशोक को बोला जाता था प्रियदर्शी, सी का एक हो जाएगा, चाणक्य को विष्णुगुप्त। देखिए बिंदुसार को अमित्रघात बोला जाता था और बिंदुसार और बिंबसार दोनों अलग राजा हैं। बिंदुसार हैं ये मौर्य वंश से संबंधित हैं और जो बिंबसार है वो हर्यक वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट है हाथी गुम्फा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी देता है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख है ये जानकारी देता है खारवेल के विषय में। खारवेल कलिंग का एक राजा था और जो जैन धर्म का अनुयायी था, तो इसके विषय में इससे जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है शक विजेता किसे बोला जाता है? तो इनमें से जो शक विजेता बोला जाता है वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य यानी चंद्रगुप्त द्वितीय को बोला जाता है। नेक्स्ट है आरंभिक भारतीय मंदिरों के निम्नलिखित उदाहरणों में से कौन सी एक ईंटों के द्वारा निर्मित है? देखिए ईंटों के मंदिरों का निर्माण है वो गुप्त काल में शुरू हुआ था, तो ये भीतरगांव मंदिर है, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें ईंटों निर्मित मंदिर की शुरुआत हुई थी और ये कानपुर नगर में स्थित है। कानपुर नगर से 20 किलोमीटर दूर स्थित है ये और यहाँ पर गुप्त काल का ईंटों का मंदिर है। नेक्स्ट है असम का प्राचीन नाम क्या है? तो असम का प्राचीन नाम कामरूप है। नेक्स्ट है नीचे दिए गए कथन और कारण पर विचार करना है। कथन क्या है? बलबन ने दिवंगत खलीफा की स्मृति में सिक्के टंकित कराए। कारण क्या है? बगदाद के खलीफा का अंत मुस्लिम सत्ता की महानतम क्षति थी। तो 60 में राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। बातें तो दोनों सही हैं पर जो एक दूसरे से संबंधित नहीं है, यानी जो कथन है उसकी पुष्टि नहीं करता कारण। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने होली के उत्सव में भाग लिया था, तो ये था Mohammad bin Tughlaq, option C इसमें राइट आंसर हो जाएगा। तुगलक तुगलक वंश का ये सेकंड राजा था और सल्तनत काल में तुगलक वंश ने सर्वाधिक समय तक शासन किया है। जो छः सल्तनत काल में छह वंशों ने शासन किया तो तुगलक का तुगलकों ने उनमें सर्वाधिक समय तक किया है। नेक्स्ट है जैनुल आब्दीन जिसने गौ हत्या प्रतिबंधित कर दी थी, कहाँ का शासक था? तो जैनुल आब्दीन ये कश्मीर का शासक था जिसे कश्मीर का अकबर भी कहते हैं। तो 62 में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत में मनसबदारी व्यवस्था किसने प्रारंभ की थी? तो मनसबदारी व्यवस्था की शुरुआत है भारत में की गई थी अकबर के द्वारा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे हैं, तो औरंगजेब ने विजित किया था दक्षिण में वो राज्य हैं बीजापुर और गोलकुंडा, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, बीजापुर और गोलकुंडा। नेक्स्ट है सवाई राजा जयसिंह द्वारा प्रथम वेधशाला जंतर मंतर कहाँ स्थापित हुआ था? देखिए इनमें जो जयपुर में भी की थी उन्होंने, एक उज्जैन में भी की थी, दिल्ली में भी की थी, और इसमें पूछा है सबसे पहले कहाँ पे की थी, और तो 65 में राइट आंसर ऑप्शन ये हो जाएगा, सबसे पहले जयपुर में की थी।
इन्होंने कहाँ कहाँ की? जयपुर में की, उज्जैन में की, मथुरा में वेधशाला बनवाई, बनारस में भी बनवाई। तो जो जयपुर की है वो प्रथम है, दिल्ली में नहीं बनवाई है। नेक्स्ट है, राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो ये दी थी मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने। ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राज्यों पर अंग्रेज़ी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया था? तो ये किया था लॉर्ड वेलेजली ने। लॉर्ड वेलेजली जिस समय भारत में गवर्नर जनरल बन के आया था, उस समय नेपोलियन का बहुत खतरा था भारत पर, तो उसने अंग्रेज़ी जो साम्राज्य था उसको अपने एक अपने कंट्रोल में लेने के लिए पूरी कोशिश की, तो इसलिए सहायक संधि प्रणाली है वो शुरू की थी। नेक्स्ट है, बैरकपुर में विद्रोह के लिए देशभक्त प्रसिद्ध है, तो कौन सा है? मंगल पांडे। ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। 68 का right answer option D. Next है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, तो एक तरफ़ विद्रोह दिए हैं और एक तरफ़ स्थान दिए हैं। देखिए, मोपला विद्रोह ये केरल से संबंधित है, पावना विद्रोह बंगाल से संबंधित है और एका विद्रोह है ये अवध से संबंधित है और बिरसा मुंडा बिहार से संबंधित है। तो ए का एक किसमें है? ए का एक इन दो में दिया है और बी का तीन किसमें है? बी का तीन ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन बहावी आंदोलन का नेता था? तो बहावी आंदोलन का नेता था वो था सेवेंटी का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। सर सैयद सैयद अहमद बरेलवी था, वो वहाबी आंदोलन का नेता था। नेक्स्ट है, इंडियन एसोसिएशन का संस्थापक था, तो इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे option D S N Banerjee. Next है, बंगाल का विभाजन करने वाला प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? 72 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। कर्जन के समय बंगाल का विभाजन हुआ था। नेक्स्ट है, इनमें से कौन प्रथम भारतीय था जिसने, जिसको पत्रकार के रूप में अपने कर्तव्यों के निर्वहन के लिए जेल भेजा गया था? तो 73 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाल गंगाधर तिलक। लेकिन सुरेंद्रनाथ बनर्जी पर भी ये पत्रकारिता के लिए इन पर भी आरोप लगा था, केस चला था, लेकिन जेल भेजा गया था तिलक को पहले। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का नाम था, तो वो था इंडियन ओपिनियन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौरी चौरा घटना घटित हुई थी, तो देखिए ये घटना जो घटित हुई थी वो हुई थी ऑप्शन डी, देखिए इसमें जो डेट है वो गलत दी है, पाँच फरवरी नहीं है, अभी भी इस पर जो बहुत उत्सव है वो सम्मेलन है वो हुए हैं, तो चार फरवरी इसकी एग्जैक्ट डेट है। घटना घटित होती है चार फरवरी को, पाँच फरवरी को ये आंदोलन वापस लिया जाता है, असहयोग आंदोलन इस घटना के बाद में। तो पाँच फरवरी को आंदोलन वापस लेने की डेट है, लेकिन चौरी चौरा घटना के घटित होने की डेट है वो चार फरवरी है। नेक्स्ट है, नेहरू रिपोर्ट की तैयार की थी तो ये मोतीलाल नेहरू ने की थी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष के चुनाव में सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभि सीतारमैया को पराजित कर दिया था? तो ये था त्रिपुरी अधिवेशन और ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा 1939 का, और त्रिपुरी एमपी में स्थित है। नेक्स्ट है, आजाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति, तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा मोहन सिंह। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है, तो ये बोला था कथन जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, एक तरफ गवर्नर जनरलों के नाम, एक तरफ उनके किए हुए कार्य, तो 80 में राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा लॉर्ड लिटिन। प्रथम आंग्ल अफगान का युद्ध प्रारंभ होना ये सही सुमेलित नहीं है और ये ऑकलैंड के समय लड़ा गया था, ना कि लिटिन के। नेक्स्ट है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था, तो 81 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 राज्य को सार्थक कदमों हेतु परामर्श देता है, तो ग्राम पंचायतों के गठन हेतु देता है, ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक नए राज्य के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है, तो 83 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक राज्य संघराज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक गलत है, 84 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है। भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है, तो भारतीय संविधान की प्रकृति है, 85 का राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं है, उपयुक्त में से एक से अधिक, तो एक से अधिक है, संघीय भी है और एकात्मक भी हो जाता है आपातकाल में। नेक्स्ट है, संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है, तो ये एक माह की अवधि के अंतर्गत होना आवश्यक है। पहले ये दो माह थी, बाद में इसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा इसको घटा करके एक माह कर दिया गया। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है, तो संशोधन का विधेयक है ये किसी भी सदन में लाया जा सकता है। नेक्स्ट है, भारत के लिए राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं, तो कौन करते हैं, 88 का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा, सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा। नेक्स्ट है, लोकसभा का कार्यकाल होता है, तो लोकसभा का कार्यकाल होता है 89 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट है 90 तो 90 में राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, केवल कथन एक सही है। पीएमओ का जो सचिव होता है वो आ, वो प्रधानमंत्री का सचिव होता है, न कि कैबिनेट का सचिव। तो इसलिए ऑप्शन बी इसमें गलत है। नेक्स्ट है, कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्य से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? तो 91 में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सातवां और इकतीसवां। नेक्स्ट है, इनमें कौन किस संविधान संशोधन से संपत्ति के अधिकार को समाप्त किया गया? 44 अब 1978 में हटा दिया गया था इसको। नेक्स्ट है, किस राज्य में विधायिका का दूसरा सदन नहीं है? 93 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तमिलनाडु। 94 तो 94 में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट है 95 तो 95 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। पंचायती राज दिवस मनाया जाता है 24 अप्रैल को, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पंचायती राज संशोधन अधिनियम माना जाता है, तो 97 में राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये इसमें काफ़ी कथन दिए हैं, आप इसको पढ़िए आराम से। 98 में जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। थोड़ा आवाज़ में प्रॉब्लम है इसलिए मैं थोड़ा जल्दी कर रही हूँ आज। नेक्स्ट है, लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। और आर्टिकल 48 में सीएजीआई का उल्लेख है। नेक्स्ट है, भारत में राजनीतिक दलों का पंजीयन होता है, तो ये पंजीयन होता है जन आरपी एक्ट 1951 के प्रावधानों के द्वारा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय नीति, तो 101 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। एक दो तीन इसमें सही है। नेक्स्ट है, इनमें सबसे पहले यह कहा था कि पृथ्वी गोलाकार है, तो ये किसने बोला था? ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा अरस्तु ने। नेक्स्ट है, पृथ्वी द्वारा एक घूर्णन घूर्णन के लिए लिया गया सटीक समय क्या होता है? तो 103 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तेईस घंटा छप्पन मिनट 4.09 सेकंड। नेक्स्ट है, निम्न में निम्नलिखित नगरों में कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? तो 104 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, गांधीनगर। नेक्स्ट है, पश्चिम से पूर्व की ओर जाने पर मिलने वाले नगरों के अवस्थानों को निम्न में से कौन एक सही अनुक्रम है? तो 105 में राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। फ्रांस एवं स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला पर्वत है, तो ये है पेरनीस, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। 107 नंबर का सवाल है, निम्न में से कौन सा देश नील नदी द्वारा प्रवाहित नहीं होता? तो 107 में राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चाड। बाकी इथोपिया से तो इथोपिया हाईलैंड से ही तो ब्लू नाइल है वो निकलती है और युगांडा के पास झील है वहाँ से निकलती है, सूडान से तो प्रवाहित होती है। तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक जल डमरू मध्य अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के निकट है? यहाँ पे देखना है तिथि रेखा के निकट पूछा है तो 108 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बेरिंग जल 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 डमरू मध्य है, यानी बेरिंग स्ट्रेट है वो स्थित है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के निकट। देखिए बेरिंग जो स्ट्रेट है वो स्थित है रूस और अमेरिका के मध्य में। नेक्स्ट है, वायुमंडल कई प्रकार की गैसों के मिश्रण से बना है। पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल में मुख्यतः पाई जाती हैं तो 109 में राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, नाइट्रोजन एवं ऑक्सीजन। 110 से 110 ये कथन कारण से संबंधित है तो 110 में आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली स्थित है, कैलिफोर्निया में, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सिलिकॉन वैली बेंगलुरु को बोला जाता है। नेक्स्ट है, कर्क रे, कर्क रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो 112 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मणिपुर से नहीं गुजरती है, बाकी सबसे गुजरती है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश ये हिमाचल का सर्वोच्च शिखर है, तो उत्तर प्रदेश हिमाचल का सर्वोच्च शिखर है वो है नंदा देवी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस नदी बेसिन का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो जिस नदी बेसिन का क्षेत्रफल सर्वाधिक है इनमें से वो है ऑप्शन सी गोदावरी। गोदावरी को दक्षिण की गंगा भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, फूलों की घाटी, तो ये उत्तरांचल में स्थित है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसमें वार्षिक वर्षा के अवरोही क्रम पर लगाना है, तो 116 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कोच्चि, कोलकाता, पटना, दिल्ली। नेक्स्ट है, शैल तंत्रों में कौन सा कोयला निक्षेप है? तो इनमें से जो कोयले निक्षेप हैं वो कहाँ पर हैं, प्रमुख स्रोत यहाँ पर बताना है, तो वो है गोंडवाना तंत्र, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 117 का बी, गोंडवाना तंत्र में भारत का 98% कोयला है वो मिलता है, लेकिन यहाँ पर भारत में गोंडवाना लैंड एक अपवाद के रूप में कोयला मिलता है। यहाँ पर देखिए अफ्रीकी कॉन्टिनेंट और भारतीय भारत है, प्रायद्वीपीय भारत है, ये गोंडवाना लैंड का क्षेत्र है माना जाता है, लेकिन अफ्रीका में कोयले की कोयला बहुत ही नाममात्र के लिए मिलता है, नाइजीरिया वगैरह में बहुत थोड़ा वहाँ पर कोयला नहीं मिलता, लेकिन वहीं गोंडवाना क्षेत्र है इंडिया में, प्रायद्वीपीय भारत में, वहाँ पर कोयला भरपूर मात्रा में है, तो ये अपवाद है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट है, तुलबुल परियोजना का संबंध है, तो 118 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, झेलम नदी से।
नेक्स्ट है एक सौ उन्नीस भारत भारत में राज्य सरकारों को गैर कोयला खदानों में नीलामी का अधिकार नहीं है। आंध्र प्रदेश, झारखंड में सोने की खदानें नहीं है। राजस्थान में लोहे अयस्क की खदानें हैं। तो देखिए, दो इसमें है, दो वाला कथन है, ये गलत है। तो दो वाला कथन इसमें है तो ये हो नहीं सकता, इस ये भी नहीं हो सकता। अब पहला वाला देखते हैं कि राज्य सरकारों को गैर कोयला खदानों की नीलामी का अधिकार नहीं है तो ये गलत है, अधिकार है। तो राइट आंसर इसमें हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल तीन सही है। नेक्स्ट है, निम्न में संयंत्रों में हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड प्रबंधन में नहीं है तो ये एच के प्रबंधन में कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी इसमें राइट राइट आंसर हो जाएगा जमशेदपुर। जमशेदपुर किसके नियंत्रण में है? तो ये टाटा, जो टाटा कंपनी है उसके नियंत्रण में। नेक्स्ट है श्री सॉरी कृष्णापट्टनम बंदरगाह के संवर्धन में निम्न राज्यों में से कौन सा लाभान्वित होगा? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। ट्वेंटी टू देखते हैं। पर्यावरण अपकर्ष से अभिप्राय है तो ये सभी से अभिप्राय है, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 123 प्रदूषण के कुछ विश्वसनीय सूचक हैं तो ये हैं लाइकेन और मॉस, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइकेन और मॉस, ये प्रदूषण के सूचक हैं। नेक्स्ट है ग्लोबल तापमान के संबंध में कथनों पर विचार करना है तो एक बार आप इन सभी कथनों को पढ़ें और राइट आंसर इसमें हो जाएगा 124 में सी, एक दो ए सॉरी एक तीन चार सही है, दूसरा कथन है वो गलत है। नेक्स्ट है हरित जलवायु कोष के संबंध में, तो 125 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये इसमें सही है, सही नहीं है, बाकी सब सही है। नेक्स्ट है 126, तो 126 में राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट ये सुमेलित करने के लिए है, लोकगीत है ये स्थानीय, और एक तरफ स्थान और एक तरफ उनके नाम। तो बिरहा भोजपुरी से संबंधित है, कजरी अवधि से, मलोर ब्रजी से, रसिया खौरवी से, तो 127 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है 128, तो उत्तर प्रदेश किसके उत्पादन में सबसे आगे है? 28 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, 1 और 3। 129, तो 129 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। 130, तो 130 में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। 131, 131 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। एक तरफ स्थानों के नाम और एक तरफ खनिज जो प्राप्त होते हैं उनके नाम है। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, तो एक तरफ मेले और एक तरफ स्थान। तो देखिए पशु मेला बटेश्वर ये आगरा में स्थित है, और द्रुपद मेला वाराणसी, गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर, माघ मेला प्रयागराज। तो इसमें जो राइट आंसर 132 में हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए।
नेक्स्ट है 133 काशी विद्यापीठ वाराणसी में, वाराणसी की स्थापना किसने की थी? तो 133 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। शिव प्रसाद गुप्ता गुप्ता के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में जैव प्रौद्योगिकी पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये लखनऊ में है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध ठुमकी गायिका गिरिजा देवी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, वाराणसी। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जौनपुर है। 136 का राइट आंसर। देखिए, लेकिन इसमें 2001 के अनुसार पूछा है 11 के अनुसार नहीं तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण संबंधित है, वित्त मंत्रालय से है। 138 तो 130 138 में राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, संस्था और स्थापना वर्ष तो 139 में राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आईसीआई की आईसीआई की आईसीआईसीआई की स्थापना है, वो सब स्थापना वर्ष इसमें डेट तो दी नहीं है तो लेकिन फिर भी आप क्रम याद कर लेना। ऑप्शन सबसे पहले आईसीआईसीआई ये बनता है, बाकी उसके बाद में बनते हैं, फिर उसके बाद आईएफएससी, फिर आईडीबीआई, फिर सिडबी, तो ये इसका क्रम है। नेक्स्ट है 140, तो 140 में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग है, ये निर्धारण करता है एमएसपी का। नेक्स्ट है आपके लिए सवाल 141, एशिया का प्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र 1965 में स्थापित किया गया था, तो कांडला में किया गया था। और अभी हाल ही में कृषि का निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र है वो पुणे में बनाया गया है, महाराष्ट्र में, और वो किसी एग्जाम में पूछा भी गया है। 142 में जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए ये सामाजिक सुरक्षा अधिनियम है पारित किया गया था। आयात की प्रक्रिया आरंभ होती है, तो 143 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। 144 में राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, साक्षरता पूछा है। नेक्स्ट है, इसमें ज, जो जनांकिकी इतिहास का विभाजन वर्ष 1921 को माना जाता है। ओपेक का सदस्य है दक्षिण तो वेनेजुएला है, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक तेल भंडार है वो दुनिया में वेनेजुएला में ही है। नेक्स्ट है, पटवारियों लेखपालों के कार्य की देखभाल निम्न में से कौन करता है? 147 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तहसीलदार। नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का दैनिक मौसम मानचित्र कहाँ तैयार किया जाता है? 149 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, पुणे। सुगम्य भारत अभियान किसके लिए चलाया गया है? तो ये विकलांगों के लिए चलाया गया है, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आपके लिए टेस्ट सीरीज का mock test फर्स्ट था, बाकी भी आपको मिल जाएंगे अब जल्दी ही।
तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप वीडियो से लाभ हो रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं ताकि हमको ये सीरीज़ जारी करने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you.